Hello friends, welcome to my channel. आज हम अपने इस वीडियो में DSIIDC से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। वीडियो अगर अच्छा आपको लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। तो इस वीडियो में हम जो डिस्कस करने वाले हैं, सबसे पहले तो कि प्रमोशनल क्राइटेरिया क्या है, कि प्रमोशन होगा कि नहीं, नेचर ऑफ वर्क्स और DSIDC में जेई का काम क्या होगा। तो DSIDC जो है इंडस्ट्रियल और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, जैसे कि नाम लिखा आ रहा है, Okhla industrial area, Bawana industrial area, इन सारे की डेवलपमेंट और मेंटेनेंस का काम करती है। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें एक बार मैं आपको ना प्रमोशन से रिलेटेड चीज़ बता देता हूँ। जो DSIDC है उसके अंदर चीफ इंजीनियर की जो नंबर ऑफ पोस्ट है दो, ठीक है, ये सैंक्शन पोस्ट है, दो चीफ इंजीनियर यहाँ हो सकते हैं। फिर इसके बाद एससी की जो है दस पोस्ट है, ये बढ़ चुकी हो, हो सकती है। 2014 के अंदर जो है 2014 तक का दिखा रखा है, इसमें दस पोस्ट है एससी सिविल की, मैं सिविल से रिलेटेड डिस्कस कर रहा हूँ। फिर उसके बाद एक्सियन सिविल की पोस्ट है इक्कीस, ठीक है, और ए डबल ई, इसके अंदर भी ए डबल ई की पोस्ट होती है, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल, ठीक है, इक्कीस इसकी पोस्ट है। और लास्ट जो है ए सिविल की पोस्ट है ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस पोस्ट जो है सिविल की है ए की। तो अगर आप यहाँ पे क्राइटेरिया देखो प्रमोशन का, तो junior engineer civil as a JE पाँच साल जिसके पास जूनियर एज ए जेई होगा और बंदा जिसने डिग्री सिविल के अंदर होगी, क्योंकि जो DSSSB ने अभी एडवर्टाइजमेंट निकाली है उसमें डिग्री डिप्लोमा दोनों मांगा हुआ है। ठीक है, तो जिसके पास डिग्री होगी उसको पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, जिसके पास डिप्लोमा होगा उसको पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए एज लेवल सिक्स पर, बयालीस सौ ग्रेड पे पर। यहाँ पे आप देख सकते हो बयालीस सौ ग्रेड पे दिखा रखा है, फोर्टी एट हंड्रेड ग्रेड पे नहीं है, फोर्टी एट हंड्रेड जो ग्रेड पे दिखा रखा है वो नहीं होगा, बयालीस सौ ही ग्रेड पे होगा। ठीक है, तो वो उसके अंदर मिस्टेक है, ये DSIDC की साइड से निकाल रखा है मैंने, आप देख सकते हो, देख पा रहे होगे। तो एई के लिए पाँच साल, यानी कि अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हो तो पाँच साल के अंदर आप एई बन जाओगे। ठीक है, उसके पाँच साल के बाद अगर आप एज ए एई तीन साल और रहते हो तो आप ए डब्ल्यू बन जाओगे, जो कि एक आई ए एस लेवल से जो बंदा जाता है उसके बराबर इक्विवेलेंट हो जाता है। वो भी आई ए एस के थ्रू जो रिक्रूट होते हैं वो भी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ही होते हैं। ग्रुप ए की पोस्ट है, लेवल टेन है, फिफ्टी फोर हंड्रेड ग्रेड पे, इक्विवेलेंट सैलरी, इक्विवेलेंट पावर, सब कुछ इक्विवेलेंट हो जाएगा। ठीक है, इसके लिए कितने साल चाहिए? तीन साल बस। तो पाँच और तीन आठ साल में आप जो है जेई से होकर असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बन जाओगे। नेक्स्ट है executive engineer civil, A W के लिए पाँच साल और, यानी कि आठ पाँच तेरह साल में आप एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल बन सकते हो। ठीक है, तेरह साल बहुत मिनिमम है ये इस डिपार्टमेंट में। आप किसी भी और डिपार्टमेंट में चले जाओगे तो जेई से ए में एटलीस्ट बीस से पच्चीस साल लग जाते हैं। ठीक है, किसी भी डिपार्टमेंट में आप चले जाओ, चाहे एम्स दिल्ली हो, चाहे कोई सा भी हो, चाहे एमसीडी में चले जाओ, चाहे कहीं भी चले जाओ, जेई से एई बनने में ही बारह पंद्रह साल लग जाते हैं। और अगर आप और किसी डिपार्टमेंट में जाते हो तो एमसीडी हो चाहे एमसीडी का कोई भी हो, उसके अंदर आपको बारह पंद्रह साल एटलीस्ट लग जाएंगे, क्योंकि आपसे ऊपर पहले ही बंदे जो है रिक्रूट हो रखे हैं। एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये DSIIDC का सात दिसंबर 2021 का एक जो है लेटर है। इसके अंदर इन्होंने डेपुटेशन पे बंदे बता रखे हैं कि कितने कितने इनके यहाँ डेपुटेशन पे हैं। आप देख पा रहे हो कि चीफ इंजीनियर सिविल के दोनों डेपुटेशन पर हैं, एससी एक डेपुटेशन पे है, इलेक्ट्रिकल एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सिविल भी तीन डेपुटेशन पे है। तो टोटल मिलाकर चालीस लोग डेपुटेशन पर हैं, मतलब अराउंड थर्टी के लोग अराउंड डेपुटेशन पे। पूरा डिपार्टमेंट की जो हायर पोस्ट है वो मैक्सिमम डिपार्ट डेपुटेशन पे ही चल रही हैं, पूरी की पूरी डेपुटेशन पे चल रही है। <clears throat> तो आपके लिए एक ये अच्छी बात है कि ऊपर जो पोस्ट हैं वो ऑलमोस्ट खाली हैं, ठीक है। एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इसकी सीनियरिटी लिस्ट दिखाता हूँ मैं आपको, जो कि 2014 में निकली हुई है। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि एज ऑन 2014 है, उन्नीस दिसंबर 2014, ठीक है, 2014। इन्होंने DSIIDC की जो वैकेंसी निकली थी एक बार 2013 में भी निकली थी, जब एमसीडी वगैरह में पहली बार जो है वैकेंसी निकली थी जेईस की, तो उस टाइम पे डिपार्टमेंट था, लेकिन उसकी जो है वैकेंसी जो है कैंसिल कर दी गई थी। कैंसिल किस रीज़न से करी गई थी, शायद कॉन्ट्रैक्चुअल जो बंदे थे उन्होंने केस वगैरह करा होगा तो वो जीत गए होंगे, तो उनको परमानेंट कर दिया था। वो मैं दिखाता हूँ आपको। तो इस टाइम पे एससी दो हैं, ठीक है, दोनों की आप डेट ऑफ बर्थ देख रहे हो फिफ्टी फाइव फिफ्टी सेवन, तो ये भी रिटायर होने पर ही होंगे, रिटायर भी हो चुके होंगे, ऊपर की पोस्ट खाली हो गई। एक्सिन सिविल अगर आप देखोगे तो पंद्रह है, पंद्रह में से फिफ्टी नाइन से लेकर सिक्सटी सेवन तक डेट ऑफ बर्थ है। एक दो साल किसी के बच रहे होंगे, बाकी सारे रिटायर हो चुके हैं। एक्सिन सिविल भी रिटायर हो चुके हैं, डेपुटेशन पर ही चल रहा है पूरा डिपार्टमेंट। फिर आप देखोगे ए डब्ल्यू सिविल, अभी ए डब्ल्यू सिविल की पीछे डेपुटेशन पे एक DSIIDC ने वैकेंसी निकाली थी, उसके लिए क्राइटेरिया भी मांगा हुआ था, जो इन्होंने अपना क्राइटेरिया दे रखा है उसके बेसिस पे दस ए डब्ल्यू सिविल के थे, ये सारे भी परमानेंट बंदे थे, ये सारे भी ऑलमोस्ट रिटायरमेंट पर बैठे होंगे, चार पाँच साल में सबके बच रहे होंगे। अदरवाइज़ जैसे नाइनटीन सिक्सटी टू है तो फिफ्टी नाइन एक दर एक डेढ़ साल में रिटायर हो जाएंगे, दो से तीन साल में ऊपर से ए डब्ल्यू की पोस्ट भी खाली हो जाएंगी। अगर आप देखोगे ए ई सिविल की जो सिर्फ केवल एक बंदा परमानेंट है यहाँ पर, बाकी कोई भी परमानेंट ए ई सिविल का बंदा है ही नहीं। तो आपके लिए बहुत अच्छा चांस है। यहाँ पे आप देख सकते हो फोर्टी एट हंड्रेड ग्रेड पे है। पहली बात, और जगह छियालीस सौ ग्रेड पे होता है जी ए का, यहाँ पे फोर्टी एट हंड्रेड ग्रेड पे ए का दे रखा है आपको। इसके बाद जेई सिविल आप देख सकते हो उन्नीस लोग हैं जेई सिविल में, नाइनटीन दो हज़ार तेरह में निकली थी वैकेंसी, तो उन्नीस लोग हैं, नाइनटीन लोग हैं। सबकी आप डेट ऑफ बर्थ देखोगे तो ये सब भी रिटायरमेंट पर बैठे हैं। इन सबकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग देखो दो हज़ार तेरह चौदह में है, क्योंकि दो हज़ार तेरह चौदह में वैकेंसी निकली थी, बाद में कोर्ट का कुछ मैटर हुआ होगा तो इन सब का फाइनल डिसीजन हो गया होगा कुछ, और इनको जो है परमानेंट कर दिया होगा, क्योंकि इनकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग दो हज़ार तेरह चौदह है। और इन सब की अगर आप डेट ऑफ बर्थ देखोगे तो काफ़ी ओल्ड एज के हैं ये, तो ये भी रिटायर होने पर अपने बैठे होंगे, पाँच छः सात साल में रिटायर हो जाएंगे।
DSIIDC ने भी जो वैकेंसी अभी निकाली है, इनकी जो अगर आप DSIIDC की वैकेंसी देखोगे, इन्होंने जो है 52 पोस्ट निकाली है जेई की, तो एक ह्यूज नंबर में इन्होंने वैकेंसीज निकाली हैं। प्रमोशन के बहुत अच्छे चांसेस हैं इस डिपार्टमेंट के अंदर। तो ओवरऑल इसको अगर मैं होता तो इसको मैं अपने डिपार्टमेंट को अपनी फ़र्स्ट प्रेफरेंस लिस्ट में भरता। मैंने अपना एक वीडियो भी प्रेफरेंस लिस्ट के ऊपर बना रखा है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखना पूरा। तो इसको इसलिए मैंने प्रेफरेंस लिस्ट में डाल रखा है क्योंकि एक तो प्रमोशन स्कोप अच्छा है, ऊपर का चैनल जो है पूरा खाली पड़ा हुआ है, आपके प्रमोशन बस टाइम की सीट आपका वेट करेगी, बस आपको टाइम पीरियड कंप्लीट करना है अपना और उसको जाकर आपको प्रमोशन टाइमली मिल जाएगा। काम आपको बताइए इंडस्ट्रियल और इंडस्ट्रियल जो भी एरिया है उसकी मेंटेनेंस और कंस्ट्रक्शन जो भी होती है उसके रिलेटेड वर्क है। पब्लिक डीलिंग बहुत कम है इस डिपार्टमेंट में क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया में पब्लिक का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, तो पब्लिक डीलिंग जो है इस डिपार्टमेंट के अंदर बहुत कम है। अब एक बार आपकी नज़र में ना इस पर डलवाता हूँ, DSIDC के वर्क्स है। ई प्रोक्योरमेंट दिल्ली पर आप जाकर ना देख सकते हो कि इसके काम क्या क्या हैं। तो अगर आप टेंडर स्टेटस में जाओ, <clears throat> यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट करो DSIIDC, ये रहा DSIIDC, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट सेलेक्ट करो इंजीनियरिंग, फिर डिवीजन, ये बहुत सारे डिवीजन हैं, देखो civil and civil division one two three four five करके काफ़ी सारी सब डिवीजन्स हैं। इसमें आप सेलेक्ट करो इंडस्ट्रीज़, पब्लिश फ्रॉम डेट, किस डेट से किस डेट तक टेंडर हो सकते हैं। तो आप अगर लास्ट ईयर के ही हम टेंडर देखें, <coughs> एक जनवरी 2021 से हम देखें दिसंबर 2021 तक, एच टू डी, ये सारे वर्क्स हैं DSIDC के इंजीनियरिंग, काफ़ी सारे हैं। टोटल रिकॉर्ड्स फाउंड 11, किसी को भी आप जाके चेक कर सकते हो। तो नेचर ऑफ वर्क भी बहुत है, काम भी ठीक है, प्रमोशन भी बहुत अच्छा है, पब्लिक डीलिंग भी बहुत कम है, इसलिए ये डिपार्टमेंट जो है मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस लिस्ट पर है। सबसे अच्छी बात कि इसके अंदर एई को 4800 ग्रेड पे मिल रहा है। अगर आप एमसीडी के जो भी जो न्यू दिल्ली म्यूनसिपल काउंसिल में भी वैकेंसी निकली है उसमें भी 4600 ग्रेड पे है, लेकिन इसके अंदर एई का जो ग्रेड पे है 4800 का ग्रेड पे है। तो मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगा कि इस डिपार्टमेंट को आप अपनी फर्स्ट उसमें रखना, उसके बाद ही बाकी सारे डिपार्टमेंट भरना, बाकी आपकी चॉइस है। कोई अगर आपको एमसीडी के लिए बोलता है तो आप एमसीडी भी फर्स्ट प्रेफरेंस में भर सकते हो, साउथ एमसीडी या फिर नॉर्थ एमसीडी, कोई सी भी आप भर सकते हो, दिल्ली जल बोर्ड भी आप पहले भर सकते हो। लेकिन अगर आप मुझसे सजेशन पूछो तो मैं DSIDC को अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस पे आपको बताऊंगा। प्रमोशन स्कोप भी अच्छा है, काम भी अच्छा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना ना भूलें।
और किस डिपार्टमेंट में मुझे अगला वीडियो बनाना है, अगर आप चाहो तो मुझसे कमेंट में मुझे मेंशन करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट मैं किस डिपार्टमेंट पर आपके लिए वीडियो बनाऊं। Thank you, thank you very much.